सो ali baba की कहानी को जो है दिखाए हुए पूरा हफ्ता हो चुका है और इसके अंदर की कहानी जो अभी तक निकल करके आई है उसी बारे में बात करूंगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल का बटन दबाओ और वीडियो का एंड तक जरूर देखना। तो कहानी में जैसे शुरुआत में बताया जाता है कि ali baba के जो फादर है उन्होंने जो है 40 चोरों को जो है अपनी तिलिस्माती शक्तियों की वजह से कैद कर दिया था और ये एक तरह से श्राप मान लो कि जब तक चांद सलामत है तब तक 40 चोर जो है पत्थर के कफन में दफन रहेंगे, कुछ ऐसा डायलॉग मारते हैं। उसके बाद से एक वार्निंग ये भी देते हैं, जिस दिन चांद जो है सलामत नहीं रहेगा, जिस दिन चांद जो है फट जाएगा, यानी दरार खला जो बार बार रिपीट किया जाता है हर एपिसोड में ali baba के दादी के मुंह से, वो दरार खला वही है कि चांद जब फटकर बीच में गैप आ जाएगा उस वक्त जो है सारे शैतान आजाद हो जाएंगे। उन 40 चोरों के जो सरदार है उसका नाम इब्लिस है। इब्लिस जो है इस्लामिक वे में एक शैतान के सरदार को कहा जाता है। इब्लिस जो है बहुत बड़ा शैतान है और उसी शैतान को यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इसके अलावा मैंने कभी भी इमेजिन नहीं किया था कि खुल जा सिमसिम जो लाइन है वो सिर्फ एक मंत्र नहीं, सिमसिम किसी को संबोधित किया जा रहा है, यानी सिमसिम को बोला जा रहा है कि खुल जा। और वो सिमसिम कौन है? वो पहरेदार है उस गार की, उस गुफा की जहां पे वो सारी दौलतें छुपाई गई है। 40 चोर जाते थे, दौलत छीन कर लाते थे और वहां पे लाके छुपा देते थे और उसकी हिफाजत जो है सिमसिम करती थी। और उस गुफा का दरवाजा तभी खुलता था जब कहा जाता था खुल जा सिमसिम, और ये मंत्र सबको पता होना चाहिए। वैसे काफी सिंपल मंत्र नहीं है। अगर किसी को ये याद रहे कि सिमसिम किसी का नाम है और उसको जाके सिर्फ बोल दो कि खुल जा तो खुल जाएगी। बाय the way, मैंने जो अलिफ लैला हजार दास्तान में पढ़ा था 40 चोरों के बारे में और उनकी गुफा के बारे में, तो गुफा जो है बस एक दरवाजा जैसा खुलता था, लेकिन यहाँ पे कुछ चेंज किया गया है। उस चेंजेस में ये दिखाया गया है कि एक झरना है, उस झरने से पानी गिरती है और जब बोलते हैं तो वो झरना अपने आप ऊपर चली जाती है और दरवाजा खुल जाता है। तो ये एक साइड हो गया गुफा का। वहीं पे जो है ali baba की किस्मत जो है मरियम से जुड़ी हुई है, यानी काबुल के सुल्तान की जो बेटी है उसका नाम मरियम है। अब मरियम जो है एक ऐसी लड़की है जिसको कभी भी महल से बाहर जाने को नहीं मिला है। उसने सिर्फ किताबों में पढ़ा है कि मामूली गली और शाही सड़क बोल करके कुछ जगह है और दोनों के बीच में काफी तनाव रहता है। वहां के लोग कैसे होते हैं, वहां का रहन सहन क्या है, उस बारे में कुछ ज्यादा खास मालूम नहीं है। अब यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि मरियम जो शहजादी है उसका दिल काफी सॉफ्ट है, वो सबके लिए जो है बिरयानी पुलाव पकवा करके खिलवाना चाहती है, पर उसके साथ में लगा हुआ है एक बुरा साया और वो बुरा साया का नाम है मामा। <laughs> मामा जो शहजादी का मामा है उसने सिमसिम के साथ में डील कर रखा है कि उसे जो तोहफे में चाहिए वो तोहफा उसे देगा, लेकिन बदले में काबुल की सल्तनत उसे चाहिए। अब वो तोहफा जो है वो शहजादी है जिसको वो लाकर सिमसिम को देगा और सिमसिम उसको शायद लेकर के बलि चढ़ा देगी और उसके बाद से जो है इब्लिस जिंदा हो जाएगा, क्योंकि दरार खला जो है वो खुल चुका है और अब जो है वो 40 चोर आजाद हो चुके हैं। अब वो जो 40 चोर आजाद हुए हैं उसमें क्या चाहिए है, पहले वो मार दिए जा चुके थे, लेकिन अब जो वो जिंदा हुए हैं उसको कोई मार नहीं सकता। अब इब्लिस की बारी है कि वो जागने वाला है और उसको जो है सिमसिम जिंदा करने वाली है। ये कैसे होने वाला है ये आपको आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। लेकिन वीडियो खत्म करने से पहले एक चीज और बता दूं कि ali baba जिस वजह से दौलतमंद होने वाले थे, जिस वजह से जो है उनके पास में ढेर सारी दौलत आने वाली थी, वो था शहजादी का शामियाना। I think मैंने सही बोला है उर्दू में। तो ये चीज जो है उनके हाथ से जा चुकी है, वो कॉन्ट्रैक्ट उनसे छीना जा चुका है और उनका जो राइवल है जो शाही सड़क से है वो उसके साथ में बहुत बुरी तरह से जो है लड़ने झगड़ने पे उतर चुका है, अपना पूरा पावर का यूज कर रहा है, लोगों को मैनिपुलेट कर रहा है। अब इसी बीच में जो है दरारे खला हो चुका है। अब देखने में मजा ये आएगा कि क्या दरारे खला से होने वाली चीजों को Ali Baba रोक पाता है या नहीं, क्या वो दौलतमंद बनेगा, और सबसे बड़ा सवाल कि इब्लिस कैसे जिंदा होने वाला है। बाय the way video खत्म ही हो चुका है, लेकिन खत्म होने से पहले एक चीज कहना चाहूंगा, जिस तरह से मामा के कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया गया था एज अ फनी कैरेक्टर, वो अभी सबसे बड़ा ग्रे कैरेक्टर का रोल प्ले कर रहे हैं। वो जब सिमसिम से फर्स्ट टाइम मिलता है तो बहुत ही बहुत ही बेवकूफाना हरकत करता है, लेकिन अभी जो उसको दिखाया गया है, जिस तरह से उसने सुल्तान का खून कर दिया तख्त के लिए, काबुल के सुल्तान बनने के लिए, उसके हिसाब से भाई उसका कैरेक्टर बहुत डार्क है। और मुझे एक डायलॉग जो है काफी दमदार लगा उस बंदे के मुंह से सुनने में कि वैसे इंसान तो बहुत कमजोर होते हैं, लेकिन मेरी हरकतें शैतान से बहुत ज्यादा मेल खाती है। भाई कमाल का लगता है। और अगर यही कैरेक्टर उसने एंड तक मेंटेन किया ना बॉस, तो एक अलग लेवल पे सेट होगा उसकी कमीनेपंती की, और वो जो कमीनापन दिखाने वाला है भाई ऑसम है। बस ऐसा ना हो कि अचानक से एक दो एपिसोड के बाद उसको भी मार दिया जाए सिमसिम द्वारा। वैसे सिमसिम ने वादा किया है कि वादा इंसान तोड़ते हैं, शैतान नहीं, और हम शैतान अपने वादे को पूरा याद रखते हैं। तुम हमें हमारा तोहफा ला करके दो, तुम्हें काबुल की सल्तनत जरूर मिलेगी। वाह, ट्रस्ट मी, उर्दू में स्वैग कुछ अलग ही लेवल का होता है। सो, मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो एंड उर्दू में खुदा हाफिज।